Under the section hundred two one E Congress के एमपी राहुल गांधी को आज के दिन यानी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च को लोकसभा से डिस्क्वालीफाइड किया गया, उनको लोकसभा के एमपी से हटा दिया गया, गेट आउट कर दिया गया वहाँ से। आखिर क्यों? तो सारा चीज़ इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आखिर उनको एफ आई आर किसने किया था और डिफेमेशन के केस की वजह से ये हुआ था। ये डिफेमेशन केस क्या है, इसका पनिशमेंट क्या होता है और ये डिफेमेशन केस जो है किसने एफ I R launch किया था, वो, वो सारे चीज़ इस वीडियो में आप लोग को समझाने वाला हूँ एक एक करके। सबसे पहले जानते हैं कि राहुल गांधी को डिस्क्वालीफाइड क्यों किया गया लोकसभा से। दरअसल ये मामला बैक इन ट्वेंटी नाइनटीन का है, जब राहुल गांधी कर्नाटका के कोलार जगह पे जब रैली कर रहे थे before ahead of the election twenty nineteen election से पहले, तब उन्होंने बहुत बड़ा बात कह दिया था। उन्होंने ये कह दिया था कि जितने भी आ, मोदी के जितने भी सरनेम हैं वो लोग चोर की होते हैं, जैसे कि ललित मोदी है, नीरव मोदी है, वो सारे तो करप्टेड पर्सन से बड़े बड़े स्कैम किए हुए हैं। सारे आप लोग ने सुना होगा नीरव मोदी, ललित मोदी के बारे में, बड़े बड़े क्रिमिनल है। उस रैली में राहुल गांधी ने ये स्टेटमेंट दे दिया था कि जितने भी देश के बड़े बड़े स्कैमर्स, जितने भी थीप्स है, जितने भी चोर है, उनका सरनेम मोदी से क्यों है। तो भाई उन्होंने यहीं पे गलत कर दिया था, जिस कारण से आज उनको लोकसभा से डिस्क्वालीफाइड किया गया था। उन्होंने पर्टिकुलर अगर नाम लिया होता तो आज के दिन पे उनको लोकसभा से डिस्क्वालीफाइड किया नहीं गया होता है। सपोज आपका नाम विजय पटेल है और कोई आपको डिफेम करता है कि ये शख्स विजय पटेल चोर है, तब ठीक है। अगर पटेल का सरनेम जितना भी है सारे चोर क्यों है, अगर ऐसा कह डालते हैं तो ये कम्युनिटी के ऊपर चला जाता है। जितने भी पटेल के जो कम्युनिटी होता है ना, दे, देखिए पटेल तो बहुत सारे होते हैं, सब तो चोर नहीं होते, बहुत सारे तो अच्छे भी होते। और ये स्टेटमेंट सुनते ही एक मिनिस्टर जिनका नाम है पूर्णेश मोदी, वो भी मोदी थे, तो उनको भी लगा मैं भी मोदी हूँ यार, मैंने तो कोई चोरी नहीं की है, मैं तो ईमानदारी मिनिस्टर हूँ। क्योंकि जो पूर्णेश मोदी जो है वो भी बहुत गरीब फैमिली से आए हुए थे और वो बहुत ईमानदारी मिनिस्टर थे पूर्णेश मोदी। भूपेंद्र जो पटेल है उनके गवर्नमेंट पे वो मिनिस्टर थे इन गुजरात। तो उनको लगा कि यार मैं तो ईमानदारी से काम कर रहा हूँ और मैंने कुछ चोरी किया नहीं, तो मुझे चोरी क्यों कहा गया। तो उस तो उनको ये दिल पे लग गया और उन्होंने एफ I R launch कर दिया था आ, सूरत गुजरात पे डिफेमेशन का अगेंस्ट राहुल गांधी। उसके बाद ऑन ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च यानी कल के दिन पे एक ऑर्डर निकाला गया है लोकसभा पे, जैसे कि कोई भी मिनिस्टर को अगर आप वहाँ से डिस्क्वालीफाइड करते हो तो उससे पहले आपको एक ऑर्डर निकालना पड़ता है। तो कल के दिन पे एक ऑर्डर निकाला गया, आ, हो सके तो मैं यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे देखिए, ये ऑर्डर पे ये लिखा गया है कि अंडर the article hundred two one E, उसके तुरंत एक दिन बाद ये ऑर्डर निकालने के बाद ही राहुल गांधी एमपी को लोकसभा से उनको डिस्क्वालीफाइड किया गया। और वैसे तो उनको बेल मिल गया है, थर्टी डेज़ के लिए उनको बेल मिल चुका है। और उसके बाद वो अपील हायर कोर्ट में अपील करने के लिए उनका जो लॉयर्स है वो जा चुके हैं। और आप लोग को बता दूं कि उनके लॉयर ने ये कहा था कि आ, जब प्रोसीडिंग हो रहा था सीजीएम कोर्ट पे, उन्होंने ये कहा था कि राहुल गांधी ने जितने भी सरनेम मोदी के हैं वो सारे लोग को चोर नहीं बोला था। स्पेशल उन्होंने टारगेट किया था, राहुल गांधी ने टारगेट किया था honourable prime minister Shri Narendra Modi को टारगेट किया था, ये कहना है उनको, ना कि पूर्णेश मोदी को, जो गुजरात के जो मिनिस्टर जो मैंने कहा था उनको टारगेट नहीं किया था, ये उनका कहना है। और आप लोग को बता दूं कि ये जो डिफेमेशन का जो केस जो लॉन्च किया गया था वो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नहीं किया था। इंस्टेड गुजरात के मिनिस्टर पूर्णेश मोदी ने एफआईआर लॉन्च किया था, डिफेमेशन का केस लॉन्च किया था अगेंस्ट राहुल गांधी। और एक चीज़ इंटरेस्टिंग चीज़ बता देता हूँ कि हमारे देश के जो honourable prime minister of India Narendra Modi ji है, वो ऐसे चीज़ पे वो ध्यान भी नहीं देते, वो ऐसे चीज़ पे केयर भी नहीं करते। जो उनको अच्छा लगता है, जो सही है वो करते रहते हैं, बीच में टोकते रहते, कोई मीम्स बनाता है उनके ऊपर। आप लोगों ने देखा होगा कि मोदी के ऊपर, हमारे प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर कई सारे मीम्स बनते हैं, लेकिन उन्होंने कभी रिएक्ट भी नहीं किया था। एक इंटरव्यू देखा था मैंने, जब अक्षय कुमार ने लिया था इंटरव्यू, तब पूछा गया था कि जब आपके ऊपर मीम्स बनते हैं तो आप, आपको गुस्सा नहीं आता क्या? तो उन्होंने ये कहा था कि हमारे मोदी जी ने ये कहा था कि नहीं, मैं देखता हूँ कि उन लोगों का क्रिएटिविटी कितना है। तो वो इस तरीके से पॉजिटिव तरीके से ये सारे चीज़ को जो लेते। हमारे पीएम का जो थिंकिंग है वो बहुत ही पॉजिटिव है, वो सारे चीज़ पे ध्यान, नेगेटिव चीज़ पे ध्यान देते भी नहीं है। वैसे जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था कि राहुल गांधी को डिफेमेशन का केस जो है लॉन्च किया गया था, डिफेमेशन का जो एफआईआर है वो लॉन्च किया गया था। लेकिन ये डिफेमेशन का पनिशमेंट, ये लॉ क्या है और इसका सेक्शन आईपीसी क्या क्या होता है, तो आप लोग को बता दूं कि डिफेमेशन का मतलब क्या है ये जानना जरूरी है। ये जानते हैं कि डिफेमेशन का मतलब क्या है, इसका आर्टिकल्स क्या क्या है, इसका आईपीसी क्या है, सेक्शन क्या है, इसका पनिशमेंट क्या है, कितने साल के लिए सजा होता है। देखिए, डिफेमेशन का मतलब होता है whoever intentionally tries to harm your reputation, के जो रिप्यूटेशन है उसका अगर कोई हार्म करना चाहता है through visual publicity, spoken, written से हो या आर्ट करके, पेंटिंग करके एटसेट्रा, अगर आपको हार्म करना चाहता है, आपका रिप्यूटेशन जो डाउन करना चाहता है, तो उसको कहते हैं डिफेमेशन। अब जानते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वो है पनिशमेंट। डिफेमेशन का पनिशमेंट कितने सालों के लिए होता है? देखिए, डिफेमेशन का जो पनिशमेंट होता है वो which may extend to two years, fine भी हो सकता है और विद बोथ फाइन भी हो सकता है आपका, या जेल भी हो सकता है दो साल के लिए, ये दोनों में से कोई भी आपका हो सकता है। और राहुल गांधी का जो डिफेमेशन का केस रजिस्टर किया गया था under the section 499, 500 of IPC, of Indian Penal Code, इसका मतलब है, तो ये दोनों जो सेक्शन है इसके आईपीसी के ऊपर उनको ऊपर केस रजिस्टर्ड किया गया था डिफेमेशन का। So that's all for today. I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आता है तो मुझे कमेंट करके, यहाँ पे कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो जो रेड सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है ना मोबाइल पे, वहाँ पे प्रेस कीजिए, ताकि जितने भी मेरे इन्फॉर्मेटिव आने वाले वीडियोस होंगे, जितने भी करंट इशूज़ होंगे, उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो see you in my next video. So till then be safe, take care, bye bye, love you.